Hello Friends, Welcome Back to My Channel आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ बालों के लिए एक काफी अच्छे हेर टॉनिक के बारे में बताने वाली हूँ आज का वीडियो हमारा हेर केर से रिलेटेड होने वाला है आज इस वीडियो में जो हमारा की इंग्रिडेंट है वो है हमारे फेनेगरिक सीड्स याने की मेथी दाना हमें यहाँ पर मेथी दानों से एक हेर टोनर बनाना है अपने बालों के लिए फेनेगरिक इस ग्रेट फॉर एर हेर, सकिन और बाड़ी क्या आप जानते हैं कि मेथी दाने के आपके बालों के लिए क्या-क्या फायदे हैं तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं फेनेगरिक सीड्स को बालों पर यूस करने से आपका हेर फॉर रिडियोस होता है अगर आपके बाल बहुत जारा ज़ड़ रहे हैं तो आपको मेथी दाने को अपने हेर के रूटीन में एड़ जरूर करना चाहिए इस ट्रेमिरी को प्रिपेर करने के लिए सबसे पहले मैंने यापर मेथी सीड्स लिए हैं आप अपने बालों के अकॉर्डिंग सीड्स को कम या ज्यादा कर सकते हैं सबसे पहले हमें यासे दो से तीन चमच मेथी दाना लेना है और उसे हम ओवरनाइट पानी में सोक करकर रखेंगे उसके बाद मौर्णिंग में पानी का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा डाक यलो उसका कलर हो जाएगा तो जो मेथी के सीड्स रहते हैं इन्हें हम यहाँ पर इस तरह किसे भिगो देंगे और क्या आप जानते हैं कि मेथी के सीद्स हेयर ग्रोथ प्रमोट करने का काम करते हैं मेथी के इन छोटे छोटे दानों में इतनी ज़ादा ताकत होती है कि आपके नए बाल उगाने में हेल्प करते हैं जहां पर आपको स्केल्प में बॉर्डनेस आ रही है या फिर कहीं कहीं पर आपके बाल बहुत हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम अगर हो रही बाल बहुत जारा पत्ले हो गए हैं और बीच से तूट रहे हैं तो मेथी दाना हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने का काम करता है साथ ही मेथी सीट से बना हुआ ये पानी जो है ये आपके स्केल्प से एकसेस ओयल को रिमोव करने का काम करता है अगर आपका स्केल्प बहुत जादा ओयली है आपके बाल बहुत जल्दी ओयली हो जाते हैं तो एकसेस ओयल को कंट्रोल करने का काम करेगा मेथी सीट से बना इसके अलावा फैनेक्रिक सीद आपके डैंडर्फ को कंट्रोल करने का काम करता है अब आप देख सकते हैं मॉर्निंग में 10-12 घंटे हमने इसको सोक करके रखा था ओवर नाइट के लिए मॉर्निंग में इस पानी का कलर चेंज हो गया है डाक यलो हो गया है सो अब हम इस पानी को एक स्प्रे बॉटल में एक कंटेनर में भड़ लेंगे और इसके बाद मैं आपको इसे अपने पुरे बालों पर अपलाए करके बताऊंगी इसके अलावा मेथी दाने का ये पानी लॉंग बालों के लिए बहुत अच्छा है अगर आपके बाल लंबे ह अब आपको इसे पानी को अपने बालों पर रेगुलर्ली यूस करना चाहिए अगर आपके बाल टाइम से पहले सफेद होना स्टार्ट हो गए है तो वीक में तीन से चार बार आप मेथी सीद्स के पानी को कुछ इस तरीके से जैसे मैंने आपको करके दिखाया है अपने प आने पूरे स्केल पर लगा सकते हैं साथ Republic Д piece के टोनर की मदद से आप अपने डिमेच फिर को काफी हद साथ ही यह जो टोनर है आपके बालों के लिए यह आपके डी टैंगल हेयर को काम करने का काम करेगा इसके अलावा आपके बालों को सॉफ्ट बनाएगा और फ्रिस्फी बनाने में भी हल्प करेगा अब मैं अपने पूरे स्कैल पर इस मेती सीट के पानी को डाल रही हूँ तो इस तरीके से मैंने पार्टिशन कर लिया है और अपने पूरे हेयर लेंथ पे अपने पूरे स्कैल पर इस हेयर टॉनिक को मैं डालने वारी हूँ ड्राइ हेर के लिए मेथी सीड्स का पानी एक बहुत अच्छा औप्शन है परसनली मुझे इसकी खास बात ही अच्छे लगी कि कर्ली हेर के लिए बहुत अच्छा है मेथी सीट्स का पानी अब आप मेथी सीट्स को अपने dry damage बालों पर डालें week में 2-3 बार आप इस hair toner को स्प्रे कर सकते हैं आप चाहें तो इसे बाल wash करने के बाद भी आखरी में 1 cup मेथी सीट्स के इस toner से अपने बालों को rinse कर सकते हैं और इसके बाद हमें कुछ इस तरीके से मसाज करनी है। अप्टू 5-7 मिनिट्स क्लेम अपने स्काल्प को अच्छे से मसाज करेंगे। ताकि जितनी गुड़नेस है मेथी सीट्स की जो मैंने अभी इस वीडियो में कवर की है। ये सभी हमारे बालों को मिले। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मैं आपसे फिर मिलूँगी एक नए वीडियो में तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए। इस तरीके से आप जूड़ा बना सकते हैं।